नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। तो आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे सुपर टेट का साइंस का लेक्चर नंबर टू, और इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं जीव विज्ञान का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक, जहां से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने के पूरे संभावनाएं होंगी। यानी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बायोलॉजी के बारे में। और पिछले क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था फिजिक्स का एक टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट था, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यानी अपवर्तनांक, और वहाँ से भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, और उसके बाद फिर जो क्वेश्चन लिखा हुआ है बोर्ड पे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन पूछा गया है 2018 में सुपर टेट के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, टॉपिक का नाम, जो चैप्टर है उसका नाम है heart. चैप्टर का नाम है हृदय, और उस heart चैप्टर से हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जहां से प्रश्न हमेशा आते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे। देखिए, सबसे पहले आप लोग जान लें कि ब्लड वेसल्स क्या होता है। ब्लड वेसल्स, इनको हम लोग कहते हैं रुधिर वाहिकाएं। रुधिर वाहिकाएं, ब्लड वेसल्स। देखिए, जिस तरीके से हमारे घर में जो मोटर लगा हुआ है और हम मोटर्स में पाइप को ज्वाइंट करके पानी को पहुंचाते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ, उसी प्रकार हमारे बॉडी में heart है। heart वही काम करता है। heart क्या करता है? ब्लड को पंप करता है, और जो ब्लड है, रुधिर है, वो कुछ ट्यूब्स के माध्यम से, कुछ पाइप के माध्यम से पूरे बॉडी में पहुंचता है। वो जो पाइप है, उन्हीं पाइप को हम कहते हैं रुधिर वाहिकाएँ, यानी रुधिर को कैरी करने वाली, रुधिर को बहा के ले जाने वाली जो नलियां हैं, जो पाइप है, उनको हम रुधिर वाहिकाएँ कहते हैं। ठीक है, तो अब हमारे बॉडी में मुख्य रूप से कौन-कौन सी रुधिर वाहिकाएँ पाई जाती हैं, तो आप लोग ध्यान रखेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे वेन्स के बारे में। वेन्स को हम लोग कहते हैं सिराएं। दूसरा होगा पल्मोनरी वेन के बारे में बात करेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं फुफ्फुस सिरा। तीसरा होगा आर्टरीज। आर्टरीज को हम लोग कहते हैं धमनियां। और चौथा जो है वो है पल्मोनरी आर्टरी, इसको कहेंगे फुफ्फुस धमनी।
ये चार प्रकार की प्रमुख हमारे बॉडी में रुधिर वाहिकाएं होती हैं जो ब्लड को कैरी करती हैं, ब्लड को ले जाती हैं। अब यहाँ पे आप लोग एक चीज़ ध्यान रखेंगे, आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी रुधिर वाहिका शुद्ध रक्त को ले जाती है और कौन सी अशुद्ध को ले जाती है। देखिए एक चीज़ आप लोग जान लीजिए, अगर कहीं पे लिखा हुआ है प्योर ब्लड और कहीं पे लिखा हुआ है इम्प्योर ब्लड, तो प्योर का मतलब होता है शुद्ध रक्त और इम्प्योर का मतलब होता है अशुद्ध रक्त। शुद्ध रक्त का मतलब होगा कि उस खून के अंदर ऑक्सीजन यानी O2 पाया जाएगा। अगर उस खून के अंदर O2 की मात्रा ज़्यादा है तो हम उसको कहेंगे प्योर ब्लड, या उसको हम कह सकते हैं ऑक्सीजनेटेड ब्लड। अगर वो इम्प्योर है तो इम्प्योर हम क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे ब्लड में O2 की मात्रा कम हो जाती है और CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, उसी को हम कहते हैं डीऑक्सीजनेटेड यानी अनाक्सीकृत। ये वाला जो ब्लड होता है ये होता है ऑक्सीकृत और दूसरा वाला होगा अनाक्सीकृत। तो आप लोगों ने शुद्ध और अशुद्ध रुधिर में अंतर स्पष्ट कर लिया है, समझ लिया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि इनमें से जो चार मैंने यहाँ पे बोर्ड पे रुधिर वाहिकाएं लिखी हैं, इनमें से कौन सी ऐसी होती है जिसमें शुद्ध रक्त बहता है और कौन सी ऐसी जिसमें अशुद्ध रक्त बहता है। तो आप लोग बिल्कुल ध्यान रखेंगे, एक एक पॉइंट को समझेंगे। देखिए, जितने भी हमारे शरीर में वेन्स होंगी, जितनी भी हमारे शरीर में सिराएं होंगी, उनमें हमेशा कैसा ब्लड बहेगा, ऑलवेज ध्यान रखेंगे, उनमें हमेशा इम्प्योर ब्लड बहेगा, यानी अशुद्ध रक्त को ये कैरी करेंगे। तो आप लोग हिंदी में नोट्स अपने बनाएं और वहाँ पे लिखेंगे कि शरीर में पाई जाने वाले सभी सिराओं में अशुद्ध रुधिर बहता है। दूसरा, जो पल्मोनरी सिरा है इसमें कैसा बहेगा, इसमें बहेगा प्योर ब्लड। तो आप लोग लिखेंगे नोट्स में कि हमारे शरीर में फुफ्फुस सिरा में शुद्ध रुधिर बहता है या पाया जाता है। तो हमारे शरीर में फुफ्फुस सिरा में शुद्ध रुधिर बहता है। उसके बाद आर्टरीज की बात करेंगे, धमनियों की। तो हमारे शरीर में पाई जाने वाली सभी धमनियों में शुद्ध रक्त बहता है, यानी प्योर ब्लड फ्लो होता है। उसके बाद जो लास्ट वाला है वो है फुफ्फुस धमनी। तो आप लोग नोट्स में लिखेंगे कि हमारे शरीर में पाई जाने वाली फुफ्फुस धमनी में अशुद्ध रुधिर बहता है या पाया जाता है। तो इसके अंदर भी कैसा होगा, इम्प्योर ब्लड होगा, अशुद्ध रुधिर होगा। तो इस तरीके से आप लोगों ने चार पॉइंट लिख लिए होंगे। ये पॉइंट ज़रूर याद रखना क्योंकि इन्हीं पॉइंट से ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। ठीक है, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। इतना आपको समझ में आ गया होगा। एक और होता है रक्तवाहिका जो बहुत छोटी होती हैं, जिनको हम कहते हैं कैपिलरीज।
इनको कहते हैं केशिकाएं। ये वास्तव में क्या होती हैं, जहाँ जहाँ पे ये हमारी जो मेन वेन्स यानी जो सिराएं, फुफ्फुस सिरा, धमनियाँ और फुफ्फुस धमनी नहीं पहुँच पाती है, वहाँ पे उन भाग में, उन पार्ट्स में केशिकाएं पहुँचती हैं। केशिकाओं में क्या होता है, केशिकाएं बेसिकली धमनियों और सिराओं के बीच एक नेटवर्क, एक जाल बनाती हैं। ये बहुत सूक्ष्म होती हैं। जब भी चोट लगती है तो केशिकाओं के फट जाने से खून बहना शुरू हो जाता है। चोट लगे, अगर केशिकाएं नहीं फटेंगी तो खून नहीं बहेगा, लेकिन ऐसा हो ही नहीं सकता। चोट लगेगी तो के-, केशिकाएं फटेंगी और केशिकाएं जब फट जाएंगी तो फिर ब्लड बहना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से ब्लीडिंग होती है चोट लगने पर। अब हम लोग डिस्कस करते हैं इसके बारे में डिटेल से कि किस तरीके से heart साइकिल चलती है, किस तरीके से हृदय चक्र चलता है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, आप लोग इसको सही तरीके से समझें और नोट्स बनाएं कॉपी पे स्पष्ट रूप से, क्लियरली। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं heart साइकिल के बारे में और उसके बाद हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। देखिए, heart साइकिल का मतलब क्या होता है कि जहाँ से स्टार्ट होगा वहीं पे आके एंड हो जाएगा। हमारे बॉडी में हम मान लेते हैं कि ये एक फेफड़ा है, ये एक लंग है। क्या है ये? एक फेफड़ा है, ठीक है। फेफड़े के अंदर बहुत सारी ढेर सारी ब्रांचेस होती हैं, बहुत सारी शाखाएं होती हैं, ठीक है। और कहीं पर शाखाओं का एक गुच्छा जैसा बन जाता है। जो गुच्छा बन जाता है उसको अगर बाहर निकाला जाए तो कुछ ये इस तरीके से गुच्छा बन जाएगा। ये जो गुच्छा है इसी को हम कहते हैं एल्वियोलाई। इसको हिंदी में हम कहते हैं वायु कोष्ठिका। ये वायु कोष्ठिका होती है। हम लोग जब सांस लेते हैं तो हम लोग सांस में क्या लेते हैं? सांस में लेते हैं ऑक्सीजन और छोड़ते क्या हैं? CO2 को छोड़ देते हैं, ठीक है। हमने सांस में O2 को लिया और O2 हमारे फेफड़े में गया, फेफड़ा फूला। फेफड़ा हमारा स्पंजी होता है जो फूलता पिचकता रहता है। फेफड़ा फूला, फूलने के बाद जो एयर थी यानी जो ऑक्सीजन थी वो इन शाखाओं के माध्यम से और अंततः कहाँ पहुँचती है? एल्वियोलाई के पास पहुँचती है। और एल्वियोलाई क्या करती है? उस ऑक्सीजन को, उस ऑक्सीजन को ब्लड में ट्रांसफ़र कर देती है। तो क्या करती है ये? ये O2 को हमारे ब्लड में, खून में, रुधिर में मिक्स कर देती है। और जैसे ही O2 हमारे ब्लड में मिक्स होता है वैसे हमारा ब्लड कैसा हो जाता है? प्योर हो जाता है, प्योर हो जाएगा। अब ये क्योंकि फेफड़ा थोड़ी ब्लड को पंप करता है, पंप तो हृदय करता है, तो ये ब्लड कहाँ जाएगा? हमारे हृदय के पास पहुँचेगा। तो यहाँ पे मैं हृदय को ड्रॉ करता हूँ।
ये हमारा heart है और हम जानते हैं कि हमारे heart में चार चैम्बर होते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब क्योंकि यहाँ पे हम समझने वाले हैं तो यहाँ पे हम ज़्यादा टेक्निकल डायग्राम नहीं बनाएंगे, हम केवल समझने के उद्देश्य से एक हल्का सा डायग्राम बनाएंगे ताकि समझ में आ जाए। जो ब्लड हमारा फेफड़े से अब हमारे heart तक पहुँचेगा वो कहाँ पहुँचेगा, तो आप लोग ध्यान रखेंगे वो ब्लड पहुँचेगा हमारे लेफ़्ट वाले पार्ट में। जो ये वाला पार्ट है, ये कौन सा पार्ट है? ये हमारा लेफ़्ट वाला पार्ट है, जिसको बोलते हैं बायां भाग है ये, ठीक है। और ये वाला कौन सा पार्ट है? ये दायां भाग है, यानी राइट पार्ट है। और इसको तो हम जानते ही हैं, जो ये दो वाले पार्ट हैं इनको हम कहते हैं निलय। ये निलय होते हैं यानी वेंट्रिकल कहते हैं इनको हम। और जो ऊपर वाले दो पार्ट होते हैं इनको हम कहते हैं ऑरिकल। ये ऑरिकल या ऑरिकल का मतलब होता है अलिंद, इनको अलिंद कहा जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने समझ लिया। अब जो ब्लड आया है, जो फेफड़े से ब्लड पहुंचा है हमारे heart के पास, वो कहाँ पहुंचेगा? वो पहुंचेगा बाएं वाले अलिंद में पहुंचेगा, ठीक है। तो यहाँ हमने इसको इंडिकेट हम कर रहे हैं कि यहाँ पे आकर के सारा ब्लड भर चुका है, सारा ब्लड भर गया है। अब जैसे यहाँ पे ब्लड भरेगा वैसे यहाँ पे वाल्व लगे होते हैं, कपाट खुलेंगे और कपाट के खुलने से ब्लड कहाँ भरेगा? नीचे वाले निलय में ब्लड भर जाएगा। तो हम ये जान चुके हैं कि जो ब्लड, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि हमारे हृदय का कौन सा ऐसा भाग होता है जहाँ पे प्योर ब्लड पाया जाता है, यानी कौन सा ऐसा भाग है जो प्योर है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे हमारे हृदय का जो बायां वाला, जो लेफ्ट वाला पार्ट होता है वो पूरा प्योर ब्लड से भरा होता है, ठीक है। अब जो प्योर ब्लड है, यहाँ से एक काम आप करेंगे, बिल्कुल सही से समझेंगे, फेफड़े से लेकर के हमारे हृदय के बाएं अलिंद तक जो ब्लड आया है उसको कौन लेकर के आया है, यानी हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि फेफड़े से लेकर के जो ब्लड पहुँचा है हमारे हृदय तक वो कौन लेकर के आया है, वो लेकर के आई है पल्मोनरी वेन्स। कौन लेकर के आई हैं? वो लेकर के आई हैं फुफ्फुस सिराएं लेकर के आई हैं, ठीक है। इतना ध्यान रखेंगे आप लोग। अब यहाँ से जैसे वो पहुंचा निलय वाले पार्ट में, निलय वाले पार्ट से वो कहाँ जाएगा? निलय वाले पार्ट से अब वो जाएगा ऑर्गन्स के पास। अब वो ऑर्गन्स में जाएगा यानी हमारे अंगों में जाएगा।
तो जो हमारे अंग हैं, क्योंकि हमारे अंगों को ही तो ज़रूरत होती है ऑक्सीजन की, क्योंकि हमारे प्रत्येक बॉडी के जो पार्ट है, अंग हैं, वो बने हुए हैं टिश्यूज से मिलकर के, यानी ऊतकों से, और ऊतक किससे मिलकर बनते हैं? कोशिकाओं से। और कोशिकाओं को क्या चाहिए होती है जीवित रहने के लिए? ऑक्सीजन। तो अभी ब्लड में ऑक्सीजन है, और जो हमारे बॉडी के ऑर्गन्स हैं, जो अंग हैं, जैसे हमारा heart है, ब्रेन है, लीवर है, किडनी है, इन सबको चाहिए ऑक्सीजन, ठीक है, मसल्स हैं, इन सबको चाहिए ऑक्सीजन। अब जो हमारा प्योर ब्लड बाएं निलय से ऑर्गन्स तक पहुंचेगा, ऑर्गन्स तक जो ले जाएगी वो कौन होंगी? आर्टरीज होंगी। क्या होंगी? आर्टरीज, यानी धमनियां होंगी, ठीक है, धमनियां होंगी। अब हमारे अंगों में जो ब्लड भर चुका है वो कैसा है? वो है ब्लड हमारे अंगों में भरा ब्लड कैसा है? वो ब्लड प्योर था, लेकिन हमारे अंगों ने सारा ऑक्सीजन यूज़ कर लिया। अब ब्लड कैसा हो गया है? इम्प्योर। अब फिर से जो ब्लड है इम्प्योर, वो हमारे heart तक आएगा, लेकिन इस बार किधर आएगा? इस बार हमारे heart के दाहिने वाले अलिंद में आएगा, इस वाले पार्ट में आएगा। तो इसको हम ब्लू कलर से मैं आपको ये दर्शा रहा हूँ। इधर कैसा ब्लड है? इम्प्योर ब्लड आएगा। उसके बाद में यहाँ पे फिल होगा, जो नीचे वाले निलय हैं यहाँ पे ब्लड आके भर जाएगा, और उसके बाद जो ब्लड है वो फिर पहुँचेगा फेफड़े के पास। तो निलय से पहुँचेगा फेफड़े के पास शुद्ध होने के लिए, यानी जितनी भी उसके अंदर सी ओ टू थी वो बाहर निकल जाएगी। अब यहाँ पे आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो अंगों से हमारे हृदय के दाहिने वाले अलिंद तक जो ब्लड लेकर के आता है वो कौन होता है? वो होती हैं वेन्स, यानी सिराएँ होती हैं वो। और उसके बाद हमारे जो दाहिना वाला निलय है वहाँ से फेफड़े तक जो ब्लड लेकर के आता है वो कौन होता है? वो होते हैं पल्मोनरी आर्टरी, फुफ्फुस धमनी होती है। तो इस तरीके से हम लोगों ने पूरा समझ लिया है किस तरीके से साइकिल चलती है। अब यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि हमारे फेफड़े से, हमारे फेफड़े से याद रखने के लिए बहुत ज़रूरी है ये, हमारे फेफड़े से जो ब्लड जा रहा है heart की तरफ, यानी फेफड़े से जो ब्लड जा रहा है उसको भी कौन ले जा रही है? पल्मोनरी, ठीक है। बस फ़र्क है कि यहाँ पे वेन्स हैं, और जो ब्लड वापस आ रहा है वो भी कौन है? पल्मोनरी, बस फ़र्क क्या है? आर्टरी है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे कि फेफड़े से दोनों साइड से कौन सी रक्तवाहिकाएं जुड़ती हैं? पल्मोनरी। लेकिन फ़र्क ये है कि जो ब्लड हमारे फेफड़े से जा रहा है heart की तरफ शुद्ध होता है, तो इसीलिए वो कौन होंगी? पल्मोनरी वेन्स, फुफ्फुस सिराएँ होंगी। और जो वापस आ रहा है वो अशुद्ध है, इसीलिए कौन होंगी? पल्मोनरी आर्टरी होंगी। तो इस तरीके से हम लोगों ने साइकिल को डिस्कस कर लिया है। अगर थोड़ी सी हम यहाँ पे बात कर लें एल्वियोलाई के बारे में, यहाँ पे क्या होता है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे कि ये फेफड़े के अंतिम बिंदु होते हैं, यानी ये एंड पॉइंट्स होते हैं फेफड़े के, और यहाँ पे गैसियस एक्सचेंज होता है, यानी हमारे फेफड़े के या हमारे ब्रीदिंग सिस्टम के, श्वसन तंत्र के ये अंतिम बिंदु होते हैं। दूसरा पॉइंट है, यहाँ पे गैसों का आदान प्रदान होता है, यानी जो ऑक्सीजन है वो मिक्स होती है और जो CO2 है वो वापस फेफड़े के अंदर पहुँचती है। ये गैसों का आदान प्रदान यहाँ पे होता है। अब बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन में कहा गया था कि कौन सी रुधिर वाहिका फेफड़ों से ऑक्सीजनित रुधिर को, यानी ऐसे ब्लड को जिसमें ऑक्सीजन है, मानव हृदय के बाएं अलिंद तक ले जाती है। तो आपसे क्या पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि फेफड़े से ऑक्सीजनित रुधिर को मानव हृदय के बाएं वाले भाग तक, बाएं अलिंद तक ले जाती है। तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, फेफड़े से बाएं वाले अलिंद तक कौन रुधिर वाहिका लेकर के आ रही है, तो फुफ्फुस सिराएं हैं, यानी फुफ्फुस सिरा। सिराएं नहीं होती फिलहाल, ये सिरा होती है, तो फुफ्फुस सिरा होगी यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा पल्मोनरी वेन, यानी फुफ्फुस सिरा। तो हम लोग इस टाइप के क्वेश्चंस को इस तरीके से सॉल्व करेंगे। अब अगर आपने चार्ट को समझ लिया है तो कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आप उसको आसानी से डील कर सकते हैं। जैसे अगर आपसे पूछ लें कि हमारे हृदय के जो बायां वाला जो निलय है वहाँ से अंगों तक कौन रुधिर वाहिकाएँ रुधिर को ले जाती हैं, जो शुद्ध रुधिर होता है, तो वो धमनियाँ होंगी। क्या होंगी? आर्टरीज। अगर आपसे फिर क्वेश्चन पूछे कि हमारे शरीर के जो अंग हैं, अंगों से हमारे हृदय के दाहिने वाले, राइट वाले जो ऑरिकल है, अलिंद है, वहाँ तक ब्लड को कौन ले आता है, तो वो वेन्स ले आती हैं। और इनमें ब्लड कैसा होता है, तो इनमें ब्लड अशुद्ध होता है, इम्प्योर होता है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि हमारे हृदय के जो दाहिने वाले, राइट वाला जो वेंट्रिकल है, जो निलय है, वहाँ से लेकर के अशुद्ध रुधिर को फेफड़े तक कौन ले जाता है, तो पल्मोनरी आर्टरी यानी फुफ्फुस धमनी ले जाती है। तो अगर आप लोग इस पूरे टॉपिक को समझ चुके हैं तो इस पे आने वाले जितने भी क्वेश्चंस होंगे उन क्वेश्चंस को आप आसानी से डील कर सकते हैं। और इसको टॉपिक को, ये टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग था और यहाँ से सारे क्वेश्चन जो आएंगे आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट टॉपिक को, और वो लेक्चर नंबर तीसरा होगा। जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उन्हीं के आधार पे हम डिस्कस करेंगे टॉपिक्स को, और ऐसे करते करते सारे टॉपिक्स हम कंप्लीट कर लेंगे और आपकी जो तैयारी है साइंस की super TET के लिए वो बेस्ट हो जाएगी। और इनके अलावा और भी मैं आपको टॉपिक्स पढ़ाऊंगा जो बहुत ज़रूरी और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, तो डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो में यहीं तक है और मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।